प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे वार्षिक परीक्षा 2021 कक्षा ग्यारहवीं अंग्रेजी विषय के ऊपर। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अगर हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हो या आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और साथ ही बेल आइकन को भी दबा लो, जिससे कि आपको हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर मिलते रहे। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम देखते हैं कि आपकी वार्षिक परीक्षा 2021 कक्षा ग्यारहवीं अंग्रेजी यानी कि इंग्लिश विषय का पेपर किस प्रकार का आने वाला है, क्या-क्या चीज़ें उसमें पूछी जाएंगी। तो चलिए बिना किसी देर के इसको देखते हैं और समझते हैं कि आपकी वार्षिक परीक्षा 2021 कक्षा ग्यारहवीं अंग्रेजी विषय में कौन-कौन सी चीज़ें पूछी जाएंगी। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, इसी वीडियो के लास्ट में इन सभी चीज़ों के मैं आपको उत्तर भी बताऊँगा, जिससे कि आपको कहीं और ज़्यादा ढूंढने की आवश्यकता ना पड़ेगी। तो ये आपका पूरा ब्लूप्रिंट है, आप इसको देख लीजिए। ये कक्षा ग्यारहवीं का ब्लूप्रिंट है जो कि इस प्रकार का आपका पेपर आने वाला है। आगे ये भी देख ले आप, आप इसके दो स्क्रीनशॉट लेकर रख लें। और अगर यहाँ से देखिए हम तो ये यहाँ से शुरू होता है सेक्शन वन, तो इसमें रीडिंग कंप्रहेंशन रहता है, ये इसमें पैसेज आता है एक, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लें और आगे एक स्क्रीनशॉट आप इसका भी ले लें। और इसमें से ये प्रश्न पूछे जाएंगे आपकी वार्षिक परीक्षाओं में। कुछ प्रश्न ये भी है, आप इनको भी नोट कर लें। अब जो पैसेज आएंगे उनका पैटर्न थोड़ा चेंज हो चुका है, आपको पता होना चाहिए। मतलब पैटर्न तो सेम है, पर जैसे कि आप अभी पिछले साल कक्षा दसवीं से आए हो तो कक्षा दसवीं में क्या होता था कि तीन पैसेज पूछे जाते थे पाँच पाँच अंक के, और अब आपकी वार्षिक परीक्षाओं में एक ही पैसेज आएगा जो लगभग बारह अंक का होगा, तो उसमें से एक कुल प्रश्न है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि पैसेज तो एक ही आएगा पर वो बारह अंक का होगा। तो अगला ये पैसेज है, तो आगे देखिए आप इसको भी नोट कर लें और इसका स्क्रीनशॉट ले लें चाहे तो आप। और आगे ये कुछ इसके क्वेश्चन है जो आपको देने हैं, क्वेश्चंस आंसर्स आप इनको नोट कर लें। और आगे देखें तो ये कुछ एक पैराग्राफ टाइप का बना है, इस डायग्राम को समझना है। और ये कुछ पैसेज है ये आपको, और इसमें से कुछ इनके आपको क्वेश्चन के आंसर्स लिखने हैं, आप इनको नोट भी कर सकते हो। अगला पैसेज ये रहा आपकी मोबाइल स्क्रीन पे, आप इसको नोट कर लें। और आगे ये रहा। और आप सभी से रिक्वेस्ट जरूर करता हूँ मैं कि आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको बराबर में जो भी वीडियो अपलोड करता हूँ वो बराबर मिलते रहेंगे। आप मन लगा के तैयारी करें, मेहनत के साथ में तैयारी करें, आपको बिल्कुल सफलता मिलेगी और अच्छी सफलता मिलेगी। सेक्शन दो की बात करें तो सेक्शन दो में आती है ग्रामर। सेक्शन दो की ये कुल ग्रामर है, आप इसको देखते चले, यही ग्रामर आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछी जानी है। आगे कुछ ये भी है, आप इसको भी देख लीजिएगा। और आगे कुछ ये भी है। इसी क्रम में देखें तो ये आगे है। और क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछे जाते हैं डू एज डायरेक्टेड, तो ये कुल I M P do as directed दिए गए हैं, ये पाँच नंबर में आते हैं। ये जो भी दिए गए हैं आपकी मोबाइल स्क्रीन पे इसी में से पूछे जाएंगे, आप इनको नोट कर लें। यही कि यही डू एज डायरेक्टेड आपकी वार्षिक परीक्षा में बैठेंगे। और अगर आपको इनका सोल्यूशन चाहिए हो तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। पूरे जो क्वेश्चन मैं आपको अभी बता रहा हूँ इसका सोल्यूशन भी आपको वीडियो के लास्ट में पूरा का पूरा इसमें से मिल जाएगा, तो आप इसको आखिरी तक जरूर देखें। ये देख ले कुछ। और इसी क्रम में अगर आगे देखें तो ये सेक्शन तीन होता है लिटरेचर साहित्य के ऊपर, तो आप इसको देख लें। ये ऐसी एक कविता आती है जिसमें से प्रश्न पूछे जाते हैं, आप इनको देख लें। अगला एक्सट्रैक्ट ये है, इसमें से भी कविता आएंगी और ये प्रश्न इस तरह से पूछे जाएंगे। अब क्या प्रश्न का उत्तर है, क्या वाला सही है, ये भी आपको वीडियो को आखिरी तक देखो, आखिरी में सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा।
अगला ये है, आप इसको भी देख लें और नोट कर लें। और अगला ये है, आप इसको भी देख के नोट कर लें। और इसी क्रम में अगर देखें तो अगला ये रहा पैसेज और इसके ये क्वेश्चन है, आप इनको नोट करते चले बराबर। और अगला पैसेज ये रहा, आप इनको भी नोट कर लें, चाहे तो इसके स्क्रीनशॉट भी लेके रख सकते हो आप। आगे देखते देखें तो कुछ चीज़ें ये भी है, आप इनको ज़रूर देख लें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। आपकी आठ दस मिनट का समय पूरा अंग्रेजी के पेपर को बहुत अच्छे से समझने में काम आएगा, आप इसको पूरा ज़रूर देख के जाएँ। कुछ चीज़ें ये भी है, आप इनको भी नोट कर लें। अगली कुछ चीज़ें ये भी है, आप इनको भी नोट कर लें बराबर। आगे कुछ चीज़ें ये हैं और इसके अलावा कुछ चीज़ें ये भी है, आप इनको बराबर नोट करते चले। यही प्रश्न आपकी वार्षिक परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। आगे कुछ चीज़ें ये भी है, आप इनको भी नोट कर लें। और आगे कुछ प्रश्न ये भी है, आप इनको भी नोट कर लें। इसी के अलावा आगे कुछ प्रश्न ये हैं, आप इनको नोट करते चला बराबर। यही प्रश्न आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाने हैं। आगे कुछ ये है, आप इनके स्क्रीनशॉट लेते चले बराबर। इनके आंसर भी मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा सब कुछ। आगे कुछ ये, ये भी आप नोट कर लें। और आगे ये है, आप इनको भी नोट कर लें। और कुछ प्रश्न ये भी है, आप इनको नोट करते चले। Multiple choice question from poetry, तो ये इसकी देखें तो ये बहुविकल्प वाले प्रश्न ये हैं जो कि आपकी पोएट्री से पूछे जाएंगे, यानी कि कविता वाले पाठों से। आप इनको नोट करते चला बराबर। और आगे कुछ ये है, आप इनको भी नोट कर लें। आगे ये हैं, आप इनके बराबर स्क्रीनशॉट लेते चले, यही प्रश्न आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाएंगे। आगे कुछ एक ये भी है, आप इनको भी नोट करते चले। और आगे बात करें तो ये answer the following question in brief, यानी कि शॉर्ट टाइप के आंसर इनके देने हैं आपको। आप ये प्रश्न नोट कर लें, यही प्रश्न आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाएंगे। आगे देखें तो कुछ प्रश्न ये भी हैं, आप इनको भी नोट कर लें। और आगे सौ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है ये पोएट्री से, आप इनको भी नोट कर लें। यही इन्हीं प्रश्नों का आप अच्छे से अध्ययन करें, यही प्रश्न आपकी वार्षिक परीक्षा में आने वाले हैं। आगे देख लें कुछ प्रश्न ये भी है जो कि आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाएंगे। और कुछ एक प्रश्न ये भी है, आप इनको नोट कर लें। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन ये रहे आपकी मोबाइल स्क्रीन पे। और सेक्शन चार की बात करें तो सेक्शन चार होता है राइटिंग सेक्शन, इसमें नोटिस राइटिंग वगैरह दिया जाता है, तो आप इनको नोट कर लें। ये काफ़ी आईएमपी नोटिस है आप लोगों के लिए। ये पोस्टर मेकिंग है, आप पोस्टर मेकिंग को भी समझ लें, यही पोस्टर आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाएंगे। आगे शॉर्ट कंप्रहेशन में ये देख ले, लेटर ये आएंगे आपके, आप इनको देख लें। और लेटर के बाद में बात करें इनफॉर्मल लेटर्स की, तो इनफॉर्मल लेटर्स में यह पूछे जाएंगे आपके, आप इनको देख लें। आगे कुछ चीज़ें ये भी है, आप इनको भी देख लें और नोट कर लें। और आगे कुछ चीज़ें ये भी है, आप इनको भी देख लें और नोट कर लें। और कुछ चीज़ें ये भी है, आप इनको देखते चले और बराबर नोट करते चले। तो ये पूरा जो अभी तक मैंने आपको समझाया, ये वार्षिक परीक्षा 2021 कक्षा ग्यारहवीं अंग्रेजी विषय के पेपर के लिए काफ़ी अति महत्वपूर्ण मटेरियल है। आप आगे से सिर्फ इन्हीं चीज़ों का अच्छे से अध्ययन करें। और अब हम बात करते हैं इसके आंसर्स की। जैसे कि वीडियो के बीच में मैंने आपको बताया था कि वीडियो के लास्ट में हम इसके आंसर्स की भी चर्चा करें। तो चाहे तो ये आंसर्स के मॉडल कीज़ हैं, यानी कि क्वेश्चंस जो मैंने पहले बताए थे उनके आंसर है शुरू से लेकर आखिरी तक। आप चाहे तो इनके भी स्क्रीनशॉट लेके उससे मिला सकते हो। तो ये पैसेज सेक्शन ए जो था रीडिंग कंप्रहेंशन, उसके ये आंसर्स हैं, आप इनको नोट कर लें। आगे ये हैं कुछ, आप इनको भी नोट कर लीजिए। ये पैसेज दो के आंसर्स हैं, आप इनको भी नोट कर लें। और इसी क्रम में आगे ये हैं कुछ, आप इनको भी नोट कर लें। और आगे कुछ प्रश्न ये हैं, आप इनको भी नोट कर लें।
और इसी क्रम में अगर आगे देखें तो कुल पैसे ये नोट मेकिंग समरी है। नोट मेकिंग समरी बनाना जरूर सीख ले। नोट मेकिंग समरी बनाना बहुत ही आसान होता है और अगर आपको नहीं आती है तो इस वीडियो में कमेंट करके जरूर बताना, मैं इस वाले टॉपिक के ऊपर भी नोट मेकिंग समरी के ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा, जिससे तुम्हें नोट मेकिंग समरी बहुत ही आसान लगने लग जाएगी। तो ये सभी प्रश्नों के उत्तर है। अगर आपने इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक देखा होगा तो पूरा का पूरा आपको ये मिल जाएगा। और आगे देखें लिटरेचर वाले में से तो ये इसके आंसर्स हैं जो कविताएं अपन ने समझी थी, पढ़ी थी, उसके आंसर से आगे देखते चले आप बराबर। और कुछ ये भी है, आप इनको भी नोट कर ले। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो थे आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें और अगला एक स्क्रीनशॉट आप इसका भी ले लें। यही प्रश्न आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाएंगे। आगे कुछ ये हैं, आप इनको भी देख लें। और इसी क्रम में कुछ प्रश्न ये भी है, आप इनको भी देख लें और नोट कर लें। और आगे कुछ एक प्रश्न ये भी है, आप इनको भी देखें और नोट कर लें। यही प्रश्न आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाने हैं। आगे कुछ प्रश्न ये भी है, आप इनको भी देखें और नोट करें। और आगे अगर इसी क्रम में बात करें तो कुछ प्रश्न ये रहे आपकी मोबाइल स्क्रीन पर, आप इनको देख लें और नोट कर लें। यही प्रश्न आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाएंगे। आगे कुछ प्रश्न ये हैं, सॉरी ये प्रश्न बोल रहा हूँ मैं आपको बार बार, पर सॉरी ये प्रश्न के उत्तर है, आप इनको नोट कर लें। तो आप इनके स्क्रीनशॉट लेते चले बराबर। ये प्रश्न के आंसर्स हैं। ये क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर रहा। अगर आपने वीडियो को आखिरी तक देखा होगा तो ये आपको समझ में आ गया होगा। आप इसको देखते चले बराबर। और आगे देखें तो कुछ आंसर्स ये भी है और कुछ आंसर्स ये भी हैं, आप समझ लें यही आंसर्स हैं इस पेपर में बताए गए मटेरियल के। आप इसको देख लें और नोट कर लें। और आगे कुछ प्रश्न ये हैं और प्रश्न के उत्तर है, सॉरी मैं बार बार मिस्टेक कर रहा हूँ बोलने में, तो आप नोट कर लें। ये प्रश्न के उत्तर है, प्रश्न ऊपर थे। और आगे कुछ प्रश्न के उत्तर ये हैं, आप इनको भी देख लें। ये नोटिस राइटिंग के लिए है, जो नोटिस के ऊपर अपनी ऊपर चर्चा हुई थी, तो इस प्रकार से आपको नोटिस राइटिंग करके आना है। और आगे देखें तो ये पर्यावरण बचाओ के ऊपर ये पोस्टर है, आप इसको भी देख लें। और इस तरह का पोस्टर आपको बना के आना है वार्षिक परीक्षाओं में, आप इसको देख लें और नोट कर लें। और अगला ये पॉल्यूशन के ऊपर जो था मटेरियल वो इस तरह से आपको लिखना है, प्रिपेयर करना है, आप इसको देख लें और समझ लें। और इसी क्रम में अगर आगे देखें तो कुछ प्रश्न ये हैं, आप इनको देख लें। और ये इनफॉर्मल लेटर है, आप इनको भी देखते चले बराबर। और इसी क्रम में आगे कुछ चीज़ें ये हैं, आप इनको भी देख लें। ये आंसर्स है सारे के सारे। और ये कुछ चीज़ें ये भी है, आप इनको देख लें और नोट कर लें। यही प्रश्न आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको ये जो मैंने आपको समझाया वीडियो में, अगर इसकी आपको pdf download करनी हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इस pdf की लिंक डाल दूंगा, आप उसको ओपन करके इस pdf को download कर सकते हो और चाहे तो इससे बहुत अच्छे से आप अध्ययन कर सकते हो। तो इसी के साथ में मैं आप सभी को परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूँ और इस वीडियो से विदा लेता हूँ। नमस्कार। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना।